दू लुडाते तेज रफ्तार में महल की तरफ आते हुए खुड़ सवारों को देखकर, कुछ प्रताप तेजी से सेनपती को खोजने निकले, कूछ करने के लिए मेवार की सेना तयार थी, ऐसे में सेनपती को खोजना आसान नहीं था, तभी प्रताप के कंदे पर किसी ने हा पिलहाल, राजासान ने शिग्राप को अपने कक्ष में बुलाया, जल्दी चलिए कोई, प्रताप हैरान थे कि सेनपती को उनकी बात कैसे बता चली, लेकिन उन्होंने सवाल करना भी ठीक नहीं समझा, और तेज खदमों से सेनपती के साथ, महराज उदय सिंग के कक्ष की बस अब और नहीं जानना चाहते हैं, फिर उन्होंने सफेद पोशों की तरफ देखते हुए कहा, शम्स खान ने स्वयम इस युद्ध का नियोता दिया था, अब वो सुलह करने स्वयम क्यों नहीं आया यहापर, उनमें से एक सफेद पोश ने कहा, जैसा कि कुर्पता आप उन्होंने बताया कि उनकी जान को खत्रा है, ऐसे में उनका यहाणा ठीक नहीं था, हमें भी यहाँ इस सादे वेश में और बिना अपने चंडे क्याना पड़ा, उन्होंने कहा, यह युद्ध कोई बच्चों का खेल लहीं, इस बार हम ये युद्ध रोकने के लिए तयार है, लेकिन शम्स खान से कहो, कि मुझे मोहर लगे पत्र पर ये लिख कर दे, कि वो मेवार की स्त्रियों के तरफ कभी नजर उठा कर नहीं देखेगा, और कभी अगर उसने ऐसा किया, तो उसकी आखे नोचने से हवें कोई नहीं रोक पाएगा, उदाय सिंग की बात सुनकर एक नकाब पोश टैश में आ गया, लेकिन दूसरे ने उसे शांत किया, और उदाय सिंग से कहा, जी बहतर, हुजूर को ये खबर पहुचा दी जाएगी, वैसे हुजूर ने आपके लिए भी कुछ सोचा है, एक नए समझोते के बारे में, एक ऐसा समझोता, जो आज से पह उसके शब्दों का पूरा ध्यान देना होगा, कि वो क्या चाहता है, सफेद पोशों के कमरे से जाते ही, प्रताप ने अपने पिता से कहा, पिता जी, आप मेरी बात समझने की कोशिश कीजिए, मुझे एक साजिश की खबर मिली थी, उदाय सिंग ने प्रताप के चहरे को से देखते हुए कहा, क्या आप जानते हैं कि किशन सिंग कल रात मारा गया, प्रताप हैरान था, किशन सिंग मारा गया, इससे साफ हो गया था कि कोई था, जो मेवार में हो रही हर कतिविधी पर आख गड़ाय बैठा था, प्रताप में कल रात जो हुआ था, वो सारी बाते उदय सिंग और सेनापती को बताई, उसकी बातों से उदय सिंग का घुस्ता बोड़ा कम तो हुआ, लेकिन प्रताप से उनकी नाराजगी कम नहीं हुई, पहले तो उन्होंने सेनापती से कहा कि वो जाकर मेवाड की सुरक्षा में दुगने सैनिक टैनात कर दे, और फिर प्र प्रताप कहना तो बहुत कुछ चाहता था, लेकिन अभी अपने पिदा की आग्यास विकार करना ही बेतर समझा, उधर शम्स खान की चावनी में एक लड़की बंदी-बनी खड़ी थी, उसके माते से खून पह रहा था, शम्स खान की आँखे लाल थी, वो गरचता हुआ उ उस लड़की ने अपने होट और जोर से दबा लिये, ताकि उसके मूँ से एक शब्द भी न निकले, अफगान सैनिक ने इस बार उसकी पीट पर कोड़े बस आई, लेकिन उस लड़की ने उफ तक नहीं किया, बस शम्स खान के चहरे को गोर से देखती रही, तब ही शम्स सिंग मारा गया, लेकिन तुम्हारे बाकी साथियों को हम पकड़ लेंगे, मिवार के महल पर अब सिर्फ अफगानी जंडा ही लहराएगा, अब कोई भी हमारी जीत के बीच आएगा, तो जान से जाएगा, उस लड़की ने कुछ नहीं कहा, और पूरी ताकत से शम्स खान क शम्स खान अब हुस्से से पागल हो गया था, उसने आदेश देते हुए कहा, इसकी ये हमाकत, ले जाओ इसे, और तब तक इस पर कोड़े बरसाओ, जब तक ये कुछ उगल ना दे, शम्स खान भी ये जानता था कि वो लड़की अपना मू नहीं खुलने वाली थी, इधर मिवार के युद्ध रोक देने की खोशना हो चुकी थी, राजपूतों ने राहत की सांस ले तो ली थी, लेकिन उन्हें ये नहीं बताया गया था, युद्ध क्यों रोका गया था, पल भर के लिए प्रताप को निश्चिंतता महसूस हुई लेकिन, फिर उन्हें ये जिंत सताने लगी कि कोई तो है, जो उसके पिता की जान के पीछे पढ़ा था, इन्हीं विचारों में खोई हुए कुमर प्रताप अपने कक्ष में जाने के बजाए, धीर बाई के कक्ष की ओर चल दिये, धीर बाई अपने पलंग पर बैठे बैठे ही विश्राम कर रही थी, रा लगा लिया और रोते हुए उनका माथा चुमते हुए का, आपने तो मेरी जानी निकाल दी थी, ऐसे समय में आप रात में अकेले क्यों गए? प्रताप ने कुछ नहीं कहा, बस मुस्कुराते रहे, अपनी छोटी मा के इस वातसले से वो भाव विभोर थे, तभी धीर तो कियान, बान, शान पर आच नहीं आने देना? धीर बाई ने धीरे से अपने बाते से प्रताप का हाँ धटाया, और आखों से याँ सूलिये कहा, मैं धन्य हुई आपके जैसे पुत्र को पाकर, लेकिन आपके चहरे से प्रतीत होता है कि आप किसी गहरी चिंता में है, कुर प्रताप ने पूछा, हमारे बीच, आप किसी की तरफ इशारा कर रही है चोटी माँ? धीर बाई ने कहा, किसी की तरफ भी नहीं, हमें नहीं पता वो कौन है, लेकिन जो हो रहा है इन दिनों, उसे देखकर ये बिल्कुल साफ है, कि कोई है हमारे बीच ही जो दुश् पर हाथ फेरते हुए कहा, हाँ, ये चिंता का विशय है, लेकिन अभी आप जाकर विश्राम कीजे, अमारे कुप्तचर जरूर इस बात का पता लगाएंगे, आपके उपर और भी कई जिमेदारिया है, तभी दोनों किसी और की आवाज सुनकर चौक पड़े, हाँ, पूजा के लिए चौरी तालाब से सफेद कमल चाहिए होता है, लेकिन आप चिंतितना हो, आपके छोटे भाई शक्ति सिंग भूले नहीं थे, वो ले आए हैं, प्रताप ने सर चुका कर धीर भाई से क्षमा मागी, लेकिन धीर भाई मुस्कुरा रही थी, जाइए कुमर, कल रात आपने बहुत बड़ी जिम्मेदारी पूरी की है, और इसलिए हम आपको कल कुछ दिखाएंगे, अब आप विश्राम कीजिए, सज्जा भाई का मुह बन गया, प्रताप अपनी दोनों मा को प्रडाम कर, उनसे आग्या ले वहाँ से चली गए, आखिर कल सुबह, उ उनके सामने तलवार ताने खड़ा था, तलवार की चमक से साधा उस व्यक्ति के मुख पर तेज था, प्रताप चौकन्ने हो गए, उन्होंने भी फूर्ती से अपने पलंग के बगल में पड़ी अपनी तलवार उठा ली, वो छलांग लगाकर उस व्यक्ति के सामने थे, तलवार के टकर की आवाज उस गमरे में गूजने लगी, प्रताप बस उस व्यक्ति की गर्दन पर तलवार रखना चाता था, और चानना चाता था कि वो व्यक्ति कौन था और त्यूं वहां आया था, इसलिए प्रताप ने अपना दाफ बदला और उस व्यक्ति के एकडम जा उसकी गर्दन की तरफ तल्वार बढ़ाई। जैसी वो आगे बढ़ा और वार किया। उनकी तल्वार उस व्यक्ति की तल्वार से टकरा कर जमीन पर गिर गए। कोईर प्रताप को समझ नहीं आया कि आखर ये कैसे हुआ। सामने खड़ा व्यक्ति अब मुस्कुरा रहा था। प्रताप समझने की कोशिश कर रहे थे कि तभी उन्हें तालियों की आवाज सुनाई दी। प्रताप ने मुड़ कर देखा तो राज अउदय सिंग उसके द्वार पर खड़े थे। उन्होंने अपनी रौबदार आवाज में उस व्यक्ति से कहा। वाज से आपको युद्ध कला का प्रशिक्षण आचारे रागवेंद्र देंगे। ये आपको सिखाएंगे कि कैसे तलवार बाजी सिर्फ तलवार चलाने से नहीं होती। युद्ध सिर्फ वार करने से नहीं जीता जाता। प्रताप को अब कुछ-कुछ समझा रहा था। उसने आचारे रागवेंद्र को प्रणाम किया। लेकिन आचारे ने उन्हें आशिरवात देने की मुद्रा में सिर्फ हाथ उठाया। पुछ बोले नहीं। उनके चहरे पर अजीव सी कठोर था थी और प्रताप के लिए कोई समवेदना नहीं। तभी राजा उदैस सिंग ने भी कठोर स्वर में कहा कुछ प्रताप अब हम आपको आपका दंड सुनाते हैं। आप आज के बाद आचारे रागवेंदर से आगया लिये बिना इस महल से अकिले बाहर नहीं जाएंगे। प्रताप जानते थे कि उनके पिता ने उनको ऐसा दंड क्यों सुनाया था। और उन्होंने वो दंड स्विकार भी किया। लेकिन एक अजनभी के हाथ में अपनी बागडोर यू दे देना उन्हें थोड़ा खटक रहा था। लेकिन अपने पिता की बात को उन्होंने हमेशा अपने सराखों पर रखा था। उदय सिंग ने आचारे की ओर देखकर कहा। आचारे रागवेंद्र से पूछा, आचारे रागवेंद्र ने कहा, अभी आप सिर्फ 14 साल के हैं, युद्ध कला में अभी आपके दूद के दांत तूटने बाकी हैं, आप अच्छे युद्धा हैं लेकिन राजपुताना के द्वज को कभी ना जुकने देने के लिए इ इसका उत्तर आप स्वयम सोचिएगा कुवर, कल से आपका प्रशिक्षन शुरू होता है, और मैं आशा करता हूँ कि आप उत्तर के साथ ही अभ्यास प्षेत्र में उपस्थित हो, इतना कहकर आचारे रागवेंद्र भी चले गया, कुवर प्रताप गहरी चिंता में इतना गहरा है कि आपके पिता ने जो निर्ने लिया है वो सही है, अच्छा हमने कहा था ना कि हम आपको कुछ दिखाएंगे, हमसे कल तक रुका ना गया, चलिए हमारे साथ, धीर भाई कुवर को एक कक्ष में ले गए, कुवर प्रताप ने गौर किया कि उस पूरे कक्ष म महसूस हो रही थी, और वो शक्ति एक नहीं, कई शूर वीरों की थी, धीर भाई कुवर प्रताप को बड़े ध्यान से देख रही थी, उनके चेहरे के भाव को पढ़ने की कोशिश कर रही थी, वो समझ गई थी, कि बिना कुछ कहे ही कुवर प्रताप ये समझ चुके थे, ये तलवार कोई साधारन तलवार नहीं है, उन्हें जग्यासा थी तो बस ये जानने की, कि इस तलवार के पीछे की क्या कहानी है, या यू कहें कि कितनी कहानिया है, उस तलवार को कुछ पल निहारने के बाद कुवर प्रताप ने धीर भाई की और देखा, कुवर के कुछ कि अस्तित्व को अपना स्तित्व माना और आखरी सांस तक लड़ें। धीर बाई की ये बाते सुनकर कुवर प्रताप ना सिर्फ भावुक हुए बलकि पूरे जोश से भर गए। जैसे वो प्रण ले रहे हूं कि एक दिन मेवार के शूर वीरों में वो अपना भी नाम जोड इस तलवार का मान रखने के लिए आप ऐसी घलती कभी मत करना। इसे उठाने के लिए आपको पहले इसके योग्य बनना होगा। आपको पहले ये समझना होगा कि आपका धर्म क्या है, आपका कर्म क्या है। आपका धर्म और कर्म है मेवार की सुरक्षा। जिस दिन आप किस तलवार को नहीं उठाऊंगा, जब तक इसके योग्य नहीं हो जाता, जब तक मैं अपने पूरवजों के मेवार के लिए बलिदान को समझ नहीं लेता, इतना कहकर कुणर प्रताप अपने कक्ष में चले गए, अगले दिन कुणर प्रताप जल्दी उठे, क्यूंकि आज प्रशिक्षण का पहला दिन था, एक और वो अभी तक उस प्रश्न का उत्तर सोच रहे थे, जो उन्होंने आचारे रागवेंदर से पूछा था, उन्हें ये भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर कौन है उनके बीच जो मेवार की शांती भंग करना चाहता है, वही दूसरी ओर, वो तलवार उनके मन में जैसे घर कर गई थी, प्रशिक्षण में जाने से पहले, कुणर प्रताप एक मार उस तलवार के दर्शन करना चाहते थे, वो उस कक्ष में वापस गए, ज तो उनके में देखा कि तलवार उस जगह पर नहीं थी, कुणर प्रताप चौक गए